गुलबरगा बार असोसियेशन की जानिव से तमाम एडवेकेट्स ने आज डिसी आफिस पर एतेजाज कर भालकी में लेडी एडवेकेट्ट पर हुए पुलिस जुलम के खिलाफ एक्षेल लेने का मुतालिवा किया है इस मौके पर मीडिया से बात कर बार असोसियेशन के जेनल सेक्रेड़ी एडवेकेट्ट बीयस नासी ने बताया बालकी में एक लेडी एडवेकेट्ट को प्रापटी डिस्पूट मामले में इल्लीगल तरीके से रात बारा बज़े घर से ग्राफतार कर मारपीड और गाली गलोच की गई और तीन दिन के लिए जुरिशल कस्टीडी में भेजने का काम किया है एक लेडी एडवेकेट्ट के साथ इस तरह का जुलुम देक पुलीस के खिलाप गूलबरगा एडवेकेट्स ने डी-स आओफिस पर इतिजास कर गुस्सा जाहिर किया है Advocate BS Nasi ने कहा Advocates पर इस तरह के हो रहे है जुलूम और हमलों को रोकने के लिए Advocate Protection Act की लगातर मांग की जा रही है सबको नमस्ते आज जो हमारे गुलबरगा बारश्यन के तरफ से जो हमारे वकिल के सारे हमारे संके मेंबर्स जो आज क्या है वो परसू के दिन भालकी में एक औरत के उपर क्या है पोलिस रात को बारा बजे उनके घर को जाके वो औरत को गालिया देना गलोजी देना और मार पीट करना और उनको क्या है उनके ऊपर क्या है या फायर करके तीन दिल के लिए जूडिशल कस्टडी बेजे थे तो उसके तरफ से हम क्या है पॉलिस के अभी जो आत्याचार बेंचाइर है अब वकिल वकिलों के खिलाफ ही इतना इनका खेल चलता है तो साधर अन्ड पॉब्लिक के खि प्रॉटेस्ट क्या है कि मतलब की यह पोलीस को के है कंट्रोल में लाना है Això центр आब कि बद्स पोली सब्ट्राइब के तरफ से करना पड़ता एंब अर लेडी हमारा जो प्रोटेश्ट का मतलब दो है एक पर्सुं का जो एक्ट पोलीसों का अट्रासिटी अडवाकेट पे वो कंडम करना है और दूसरी बात पोलीसों को कंट्रोल में लाना है तीसरी बात most importantly क्या है बोले तो अडवाकेट्स प्रोटेक्शन जारी करने के लिए हमारा ये Memorandum Submit किये है तो मेरे भाइयो हमारा जो प्रोटेश्ट था आज वो पीस्फुली था हमने किसको भी हाम ने किया हमने according to the law हमारा पीस्फुल प्रोटेश्ट था तो Memorandum भी Accept हो गया है हम थोड़े दिन में BCB हमारे को बरसादी है कि थोड़े दिन में क्या है उनके और यही कहना है कि Advocates Protection is the foremost thing. With this, thank you.